गुड मॉर्निंग बच्चों। गुड मॉर्निंग बच्चों। कैसे हैं आप सभी? गुड मॉर्निंग बेटा। आ, बच्चों आज हम गणित में पाठ चार बीजीय व्यंजकों का गुणा एवं भाग पढ़ने वाले हैं। इसकी पिछली कक्षा में बच्चों आपने बीजीय व्यंजकों को जोड़ना और घटाना सीख लिया है कक्षा सातवीं में। और आज की कक्षा में हम बीजीय व्यंजकों को गुणा एवं भाग करना सीखेंगे। बच्चों, आप कॉपी और पेन साथ में रख लीजिए, आप मेरे साथ साथ गणित करते जाइएगा। तो सबसे पहले बच्चों, हम थोड़ी सी पुनरावृत्ति कर लेते हैं पिछली कक्षाओं की, कि बीजीय व्यंजक होते क्या हैं। तो बच्चों, बीजीय व्यंजक जो हैं, वो अक्षर, संख्याओं और संक्रियाओं के प्रयोग से बनने वाले व्यंजक होते हैं। जैसे आप सोच रहे होंगे कि अक्षर कौन से अक्षर? जैसे इंग्लिश के अल्फाबेट्स होते हैं स्मॉल और कैपिटल लेटर्स के ए बी सी डी या फिर हिंदी वर्णमाला के जो वर्ण होते हैं, उनका भी आप प्रयोग कर सकते हैं अक्षरों के लिए। और संख्याएँ तो बच्चों आपको पता ही है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, जितनी भी संख्याएँ होती हैं उनका भी प्रयोग करते हैं। और साथ में हम संक्रियाओं का, संक्रियाएँ मतलब जोड़ना, घटाना, गुणा करना और भाग करना। तो अक्षरों, संख्याओं और संक्रियाओं के प्रयोग से जो व्यंजक बनते हैं उन्हें ही हम क्या कहते हैं बच्चों? बीजीय व्यंजक कहते हैं। आइए इसका एक उदाहरण देखते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं उदाहरण तीन एक्स धन छह। यहाँ पर बच्चों आपको अक्षर भी दिख रहा होगा, संख्या भी दिख रही होगी और आपको संक्रिया भी दिख रही होगी। आप बताइए कौन सा आपको अक्षर दिख रहा है यहाँ पर? अंग्रेजी का स्मॉल अल्फाबेट का एक्स आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और यहाँ पर आपको संख्या कौन कौन सी दिख रही है? तीन और छह। यहाँ पर आपको संख्या दिखाई दे रही है। वेरी गुड बच्चों, यहाँ पे और संक्रिया कौन सी हो रही है? जोड़ की संक्रिया। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जोड़ का निशान, तो यहाँ पर जोड़ने की संक्रिया हो रही है। तो मैं जिस प्रकार से बता रही थी बच्चों कि अक्षर भी मिलेंगे आपको, संख्याएँ भी मिलेंगी और संक्रिया भी होगी। तो ऐसे व्यंजकों को हम क्या कहते हैं बच्चों? बीजीय व्यंजक कहते हैं। अब बच्चों, ये जो अक्षर हैं इन्हें हम गणित की भाषा में चर कहते हैं, यानी वेरिएबल। और ये जो नंबर्स रहते हैं, जो संख्याएँ रहती हैं, जिनका मान निश्चित होता है, उन्हें हम कांस्टेंट कहते हैं या फिर अचर कहते हैं। तो बच्चों, यहाँ पे ये जो x है इसे हम क्या कहते हैं गणित की भाषा में?
चर कहते हैं। और यहाँ पे जो आपको संख्याएँ दिख रही है, तीन, छह, ये सब क्या है बच्चों? अचर हैं। चर मतलब बच्चों, इसका जो मान है वो निश्चित नहीं है। X का मान कुछ भी हो सकता है, पर तीन और छह का जो मान है बच्चों, वो तो कांस्टेंट है, वो उतना ही रहेगा। तीन पेंसिल मतलब तीन ही रहेंगे, तीन आम मतलब तीन आम ही रहेंगे। उसी प्रकार छह का भी जो मान है वो स्थिर रहता है, तो इसे हम क्या कहते हैं? अचर कहते हैं। तो इस प्रकार से बच्चों चर भी रहता है, अचर भी रहता है, और इनके बीच में क्या होती है? संक्रियाएँ होती हैं, और इन्हें ही हम बच्चों क्या कहते हैं? बीजीय व्यंजक कहते हैं। अब बच्चों बीजीय व्यंजक जो है वो कितने प्रकार के होते हैं ये जान लेते हैं। बीजीय व्यंजक बच्चों एक पदीय भी होते हैं, एक पदीय बीजीय व्यंजक भी होते हैं, और बहुपदीय बहुपदीय बीजीय व्यंजक भी होते हैं। बच्चों आपको नाम से ही स्पष्ट हो रहा होगा, एक पदीय बीजीय व्यंजक यानी ऐसे बीजीय व्यंजक जिनमें केवल एक पद हो, और बहुपदीय, बहु, आप नाम में जो बहु शब्द आया है आप उससे ही समझ सकते हैं, बहु मतलब बहुत सारे पद। तो ऐसे बीजीय व्यंजक जिनमें बहुत सारे पद होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं बच्चों? बहुपदीय बीजीय व्यंजक। आइए इनका एक उदाहरण देखते हैं। एक पदीय बीजीय व्यंजक में बच्चों उदाहरण है तीन एक्स, इसमें सिर्फ एक ही पद आ रहा है तीन एक्स। इसी प्रकार यदि अन्य उदाहरण ले तो वाई, ये भी एक पदीय बीजीय व्यंजक है। इसी प्रकार बच्चों बहुपदीय बीजीय व्यंजकों के कई प्रकार, इनमें और कई प्रकार हो सकते हैं, जैसे द्विपदीय, द्विपदीय यानी जिसमें दो पद हो, त्रिपदीय यानी जिसमें तीन पद हो, चतुष्पदीय यानी जिसमें चार पद हो, और ऐसे ही आगे बढ़ते जाता है। तो इस प्रकार बच्चों बहुपदीय बीजीय व्यंजक मतलब जिस बीजीय व्यंजक में एक से अधिक पद हो। जैसे इसका उदाहरण देखते हैं, तीन एक्स धन चार वाई, इसमें आपको साफ साफ दिख रहा होगा बच्चों ये पहला पद है और ये दूसरा पद है, तो इसमें कुल कितने पद हो गए? दो पद, इसलिए बच्चों हम इसे क्या कहेंगे? द्विपदीय बीजीय व्यंजक। इसी प्रकार बच्चों यदि हम त्रिपदीय बीजीय व्यंजक का उदाहरण लिखें तो क्या हो जाएगा? तीन एक्स धन दो धन जेड। यहाँ पर आप देख सकते हैं बच्चों, यहाँ पर कुल आपको तीन पद दिखाई दे रहे हैं। पहला पद क्या है? तीन एक्स, दूसरा पद क्या है? दो, और तीसरा पद क्या है बच्चों? जेड। तो इस प्रकार से बच्चों एक पदीय और बहुपदीय बीजीय व्यंजक आप समझ गए होंगे कि क्या होते हैं। चलिए अब हम बीजीय व्यंजकों का गुणा करना सीखते हैं। बीजीय व्यंजकों का जब हम गुणा करेंगे बच्चों तो उसे हम आज तीन श्रेणियों में बांटेंगे। देखते हैं कि वो कौन-कौन सी तीन श्रेणियां हैं।
सबसे पहला है बच्चों, एक पदीय व्यंजक का एक पदीय व्यंजक से गुणा करना। दूसरा पद रहेगा बच्चों, हमारी जो दूसरी श्रेणी रहेगी, एक पदीय व्यंजक का बहुपदीय व्यंजक के साथ गुणा। और जो हमारी तीसरी इसमें श्रेणी रहेगी, द्विपदीय व्यंजकों का गुणा। तो इस प्रकार से आज हम बीजीय व्यंजकों का गुणा करना सीखेंगे और उसे हमने यहाँ पर तीन श्रेणियों में यहाँ पर तीन प्रकार से बांटा है। सबसे पहले बच्चों, एक पदीय व्यंजक का एक पदीय व्यंजक से गुणा। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, मैंने कुछ प्रश्न भी लिखे हैं। सात एक्स गुणित दो वाई, यहाँ पे ये भी बच्चों एक पदीय बीजीय व्यंजक है और ये भी एक पदीय बीजीय व्यंजक है। तो सबसे पहले हम क्या सीख रहे हैं बच्चों, एक पदीय बीजीय व्यंजक का एक पदीय बीजीय व्यंजक से गुणा करना। तो बच्चों सबसे पहले इसके लिए आपको दो टर्म्स सीखना जरूरी है जो आज, आज की कक्षा में आप बार-बार सुनेंगे। वो है गुणांक और दूसरा है चरांक। गुणांक एवं चरांक। यहाँ पर बच्चों यदि यहाँ पर हम इस प्रश्न में देखें तो x का जो गुणांक होगा वो क्या होगा, सात होगा। X के साथ गुणा के रूप में कौन सी संख्या है बच्चों, सात। तो x का जो गुणांक होगा वो सात होगा और y का जो गुणांक होगा वो दो होगा। इसी प्रकार बच्चों यदि चरांक की बात करें तो यहाँ पर चरांक हमको कौन-कौन से दिख रहे हैं, x और y। गुणांक हमको क्या-क्या दिख रहे हैं, सात और दो। तो बच्चों जब हम इसका गुणा करते हैं तो हम पहले पद का गुणांक का गुणा दूसरे पद के गुणांक के साथ करते हैं, यानी सात का गुणा हम दो के साथ करेंगे और चरांक का गुणा हम चरांक के साथ करते हैं। तो यहाँ पर चरांक में आपको क्या-क्या दिख रहा है, x गुणित y। अब गुणा करिए बच्चों, सात दूनी चौदह और x का गुणा जब हम y के साथ करेंगे तो हमें क्या प्राप्त होगा, x y। क्योंकि बच्चों ये दोनों ही चर के जो आधार हैं वो अलग-अलग हैं, इसलिए ये ऐसे ही रहेंगे। X का गुणा जब हम y के साथ करेंगे तो वो क्या, क्या हो जाएगा गुणनफल, xy। तो यहाँ पर बच्चों सात एक्स का जब हमने दो y के साथ गुणा किया तो हमें प्राप्त हुआ चौदह एक्स वाई। तो नियम क्या है बच्चों, <clears throat> गुणांक का गुणा हम गुणांक के साथ करते हैं और चरांक का गुणा हम चरांक के साथ करते हैं। आइए दूसरा उदाहरण देखते हैं इसका। दूसरा प्रश्न आपको दिख रहा होगा बच्चों, पाँच ए बी गुणित तीन ए का घात दो बी का घात दो। यहाँ पर बच्चों आपको गुणांक क्या क्या दिख रहे हैं? पाँच और तीन। पाँच का गुणा हम तीन के साथ करेंगे। और यहाँ पर बच्चों चरांक में आप देखिए, यहाँ पर आपको ए दिख रहा है पहले पद में, और यहाँ पे इस पद में आपको क्या दिखाई दे रहा है? ए का घात दो। तो यहाँ पर बच्चों हम समान आधार वाले चरों का गुणा आपस में करेंगे। ए का गुणा हम ए के घात दो के साथ करेंगे और बी का गुणा हम बी का घात दो के साथ करेंगे। यहाँ पर बच्चों ध्यान देने वाली बात यह है कि आपने पाठ तीन में घातांक के नियम पढ़ चुके हैं। घातांक के नियम में बच्चों जब चरों के या संख्याओं के आधार बराबर होते हैं, बेस बराबर होते हैं, तो जब हम उनको गुणा करते हैं तो उनके जो घात है वो आपस में जुड़ जाते हैं, और जब हम उनको भाग करते हैं तो उनके जो घात है वो आपस में घट जाते हैं। यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ घातांक के नियम आपने कौन से पढ़े हैं। X का घात m गुणित x का घात n क्या हो जाता है बच्चों, क्योंकि दोनों के ही आधार बराबर है इसलिए इनके जो घात है वो आपस में क्या हो जाएँगे, जुड़ जाएँगे। इसी प्रकार बच्चों आपने घातांक के नियम में यह भी पढ़ा है कि x का घात m को जब हम भाग करते हैं x के घात n से तो हमें प्राप्त होता है x का घात m माइनस एन। यहाँ पर बच्चों ध्यान देने वाली बात यह है कि दोनों के ही जो बेस हैं, दोनों के जो आधार हैं वो बराबर होने चाहिए। तो यहाँ पर बच्चों आप देखिए घातांक के नियम यम हम यहाँ पर प्रयोग करेंगे। सबसे पहले हम गुणांकों का गुणा कर लेते हैं। पांच का गुणा जब हम तीन से करेंगे तो हमें प्राप्त होगा पंद्रह। ए का गुणा हमें ए का घात दो से करना है। दोनों ही के आधार देखिए बच्चों, दोनों के आधार कैसे हैं, एक जैसे हैं। दोनों का आधार क्या है, ए है। तो यहाँ पर हम गुणा का जो घातांक का नियम है वो हम यहाँ पर प्रयोग करेंगे। क्या हो जाएगा, ए का घात, इसके ऊपर कुछ नहीं है, मतलब बच्चों यहाँ पर क्या है, एक है। चलिए इनके घातों को हम जोड़ते हैं। क्यों? क्योंकि हम इन दोनों का आपस में क्या कर रहे हैं, गुणा कर रहे हैं। तो एक का एक का घात, ए का घात एक और ए का घात दो को जब हम गुणा करेंगे तो इनके जो घात है वो आपस में क्या हो जाएँगे, जुड़ जाएँगे। इसी प्रकार बच्चों यहाँ पर भी इन दोनों के जो आधार है वो बराबर है, इसलिए यहाँ पर भी हम घातांक का जो नियम है वो प्रयोग में ला सकते हैं। यहाँ पर भी आप जोड़िए, b का घात यहाँ कुछ नहीं है यानी क्या है, एक है, b का घात एक धन दो।
हमारा उत्तर हो जाएगा बच्चों पंद्रह ए का घात तीन, बी का घात तीन। तो इस प्रकार से बच्चों आप एक पदीय बीजीय व्यंजक को एक पदीय बीजीय व्यंजक से गुणा कर सकते हैं। उसमें आपको घातांक के नियमों का प्रयोग करना पड़ेगा और आप ध्यान यह रखेंगे बच्चों कि आधार जो है वो बराबर रहना चाहिए। चलिए बच्चों, अब हम दूसरे चरण पर चलते हैं। दूसरा चरण है हमारा एक पदीय व्यंजक का बहुपदीय व्यंजकों के साथ गुणा करना। यहाँ पर आप प्रश्न देख पा रहे होंगे, मैंने प्रश्न लिखा है इससे संबंधित। टू ए का गुणा हमें करना है ए धन दो बी धन पांच सी। यहाँ पर बच्चों, ये बच्चों हमने इसका पहला चरण समझ लिया है, इसे मैं यहाँ से हटा देती हूँ। आइए अब हम यहाँ इसका दूसरा चरण पढ़ रहे हैं। दो ए का गुणा करना है हमें ए धन two B plus five C से। तो यहाँ पर बच्चों क्या करना है, हमें यहाँ पर वितरण नियम का प्रयोग करना है। और जैसा कि मैं यहाँ पर आपको बता रही हूँ, एक पदीय व्यंजक का बहुपदीय व्यंजक के साथ गुणा करना। तो यहाँ पर ये आपको दिख रहा होगा, ये एक पदीय है और ये क्या है, बहुपदीय, जिसमें आपको कितने पद दिखाई दे रहे हैं, तीन पद दिखाई दे रहे हैं। यानी ये कैसे, ये कैसा व्यंजक है, बीजीय व्यंजक, त्रिपदीय बीजीय व्यंजक, क्योंकि इसमें कुल तीन पद आपको दिखाई दे रहे हैं। तो चलिए आइए गुणा करते हैं बच्चों, वितरण नियम लगाते हैं इसमें। वितरण नियम के अंतर्गत बच्चों ये जो एक पदीय व्यंजक है इसे हम बारी बारी से इस बहुपदीय बीजीय व्यंजकों के पदों से बारी बारी से इसका गुणा करेंगे। आइए करते हैं। दो ए का गुणा हमें करना है इसके पहले पद के साथ यानी ए के साथ, फिर इनके बीच कौन सी संक्रिया है, धन की। उसके बाद फिर से इसका टू ए का जो गुणा है हमें किसके साथ करना है, टू बी के साथ करना है। और उसके बाद फिर से योग की संक्रिया है, उसके बाद टू ए का गुणा हमें करना है फाइव सी के साथ। अब बच्चों हमने यहाँ पर वितरण नियम का प्रयोग किया है। अब आइए इसे हम गुणा करते हैं। गुणांक का गुणा गुणांक के साथ, यहाँ पर गुणांक कुछ नहीं है यानी क्या है बच्चों, एक है। दो का गुणा हम एक के, दो, दो का गुणा हम एक के साथ करेंगे तो हमें मिलेगा दो, और ए का गुणा जब हम ए के साथ करेंगे इसमें आधार जो है वो बराबर है, तो यहाँ पर हम फिर से घातांक के नियमों का प्रयोग करेंगे तो हमें क्या प्राप्त हो जाएगा, ए का घात दो, क्योंकि यहाँ पर भी घात एक है और यहाँ पर भी घात एक है, दोनों ही घात आपस में जुड़ जाएंगे बच्चों, तो हमें क्या मिलेगा, दो ए का घात दो। फिर योग की संक्रिया है बच्चों, उसके बाद दो का गुणा हमें दो से करना है, क्या प्राप्त होगा, चार, और ए का गुणा हमें बी के साथ करना है, यहाँ पर दोनों के जो आधार हैं वो अलग अलग हैं तो ये आपस में इसमें घातांक के नियम प्रयोग नहीं होंगे। यहाँ पर हम ए का गुणा बी के साथ करेंगे तो हमें प्राप्त होगा ए बी और यहाँ पर आखिरी पद को आप गुणा करिए, गुणांक का गुणा गुणांक के साथ, दो का गुणा पाँच के साथ हमें प्राप्त होगा दस और ए का गुणा सी के साथ करने पर हमें प्राप्त होगा ए सी। तो इस प्रकार बच्चों, एक पदीय व्यंजक का बहुपदीय व्यंजकों के साथ गुणा आप वितरण नियम के प्रयोग से आसानी से कर सकते हैं। आइए बच्चों, अब हम तीसरे चरण पे चलते हैं। तीसरा चरण है बच्चों हमारा दो द्विपदीय व्यंजकों का गुणा, दो द्विपदीय व्यंजकों का गुणा। यहाँ पर बच्चों प्रश्न यहाँ पर लिखा है, देखिए, दो एक्स धन सात का गुणा हमें करना है तीन एक्स धन दो के साथ। यहाँ पर बच्चों जिस प्रकार से यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा तीसरा चरण क्या है, दो द्विपदीय व्यंजकों का गुणा। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि आपको दो बीजीय व्यंजक दिखाई दे रहे हैं और दोनों ही कैसे हैं, द्विपदीय हैं, यानी इनमें कितने पद हैं कुल, इसमें दो पद और इसमें दो पद। तो हमें दो द्विपदीय व्यंजकों का गुणा आपस में करना है। तो बच्चों हमें वितरण नियम का प्रयोग करना है और ऐसे प्रश्नों में आपको वितरण नियम का प्रयोग दो बार करना है। आइए देखते हैं हम इसे किस प्रकार से हल करेंगे। सबसे पहले बच्चों, ये जो पहला द्विपदीय व्यंजक है इसके पहले पद को यानी 2x को हमें गुणा करना है इस दूसरे द्विपदीय बीजीय व्यंजक से, यानी 3x plus two के साथ। अब इसके बाद बच्चों यहाँ पे कौन सी संक्रिया है, प्लस की, तो यहाँ पर हम प्लस लगाएँगे। उसके बाद जो पहला द्विपदीय व्यंजक था उसका जो दूसरा पद है यानी कि सात, इसका गुणा करना है हमें दूसरे द्विपदीय बीजीय व्यंजक के साथ, यानी 3x plus two के साथ। तो यहाँ पर बच्चों हमने क्या किया है, वितरण नियम का प्रयोग किया है। 2x का गुणा एक बार 3x plus two के साथ, उसके बाद धन की संक्रिया, उसके बाद सात का गुणा हम 3x plus two के साथ कर रहे हैं। बच्चों जिस प्रकार से मैंने आपको अभी बताया था कि यहाँ पर आपको वितरण नियम का प्रयोग दो बार करना है, तो पुनः हम फिर से वितरण नियम का यहाँ पर प्रयोग करते हैं। 2x का गुणा एक बार हम 3x के साथ करेंगे, फिर से पुनः 2x का गुणा हम दो के साथ करेंगे। इसी प्रकार सात का गुणा हम 3x के साथ करेंगे, फिर सात का गुणा हम दो के साथ करेंगे। बताइए 2x का गुणा हमें किसके साथ करना है बच्चों, 3x के साथ। फिर कौन सी संक्रिया है, जोड़ने की संक्रिया है। फिर 2x का गुणा हमें इसके दूसरे पद यानी दो से करना है। उसके बाद बच्चों कौन सी संक्रिया है, प्लस सात का गुणा हमें 3x के साथ करना है।
और फिर जोड़ने की संक्रिया है और सात का गुणा हमें दो के साथ करना है। चलिए आइए इसे हल करते हैं। बच्चों, आप जवाब भी दे सकते हैं। दो एक्स का जब हम तीन एक्स के साथ गुणा करेंगे तो यहाँ पर आपको गुणांक क्या क्या दिख रहे हैं? दो और तीन। आइए गुणांकों का आपस में हम गुणा करते हैं। दो तिया छह और x का x के साथ गुणा करने पर हमें क्या प्राप्त होगा बच्चों? X का x के साथ गुणा, x का घात, x का घात
X टू.
दो, वेरी गुड। उसके बाद प्लस दो का गुणा हम दो से करेंगे, चार प्राप्त होगा। यहाँ पर बच्चों x जो है पहले पद में है, दूसरे पद में यहाँ पर कोई भी चर नहीं है, तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे? X लिख देंगे, क्योंकि इसके साथ कोई चर नहीं है तो हम x का गुणा एक के साथ करेंगे तो हमें क्या प्राप्त होगा? X। उसके बाद बच्चों फिर से योग की संक्रिया है, सात का गुणा तीन से करेंगे तो हमें प्राप्त होगा इक्कीस, और यहाँ पर कोई भी चर नहीं है, यहाँ पर है x, तो हमें क्या प्राप्त होगा? X। और फिर से योग की संक्रिया है, फिर सात का दो से गुणा करने पर हमें क्या प्राप्त होगा? चौदह। अब बच्चों इसके पिछले पाठ में, इसके पिछली कक्षा में जब आपने बीजीय व्यंजकों को जोड़ना और घटाना सीखा था, तब आपने एक बात ध्यान दी होगी कि हम जोड़ने या घटाने के लिए केवल सजातीय पदों को ही हम जोड़ते या घटाते हैं। यहाँ पर इस स्टेप में यदि हम देखें तो हमें कौन-कौन से सजातीय पद दिख रहे हैं? 4x और 21x। इन दोनों में ही कौन सा चर है? X है। यहाँ पर भी क्या है? X है। यानी ये दोनों कैसे पद हैं? सजातीय पद हैं। और जोड़ने और घटाने के लिए बीजीय व्यंजकों को हमें सजातीय पदों की ही आवश्यकता पड़ती है। तो यहाँ पर आइए सजातीय पदों को जोड़ते हैं। छह एक्स स्क्वायर धन, यहाँ पर इन दोनों को जोड़ना है हमें, तो हम गुणांक का जोड़ किसके साथ करेंगे? गुणांक के साथ। यानी 21 को हम 4 से जोड़ेंगे तो हमें प्राप्त होगा 25, और यहाँ पर कौन सा चर है? कौन सजातीय पद है ये दोनों, इसलिए यहाँ पर क्या आ जाएगा? X। और जो आखिरी पद है इसका वो है 14। तो इस प्रकार से बच्चों हम दो द्विपदीय व्यंजकों का गुणा वितरण नियम को दो बार प्रयोग करके हम आसानी से इस प्रकार से कर सकते हैं। बच्चों आपको घातांक के नियम पता होना चाहिए और वितरण नियम आपको पता होना चाहिए, फिर आप बीजीय व्यंजकों को आसानी से गुणा कर सकते हैं। आइए यहाँ पर बीजीय व्यंजकों को गुणा करना हमने सीख लिया है बच्चों। आइए अब हम बीजीय व्यंजकों को भाग करना सीखते हैं।
भाग को भी बच्चों हमने तीन स्टेप्स में बांटा है। यहाँ पर बीजीय व्यंजकों का हम भाग करना सीखेंगे। सबसे पहले एक पदीय व्यंजक का एक पदीय व्यंजक से भाग करना सीखेंगे। नेक्स्ट है हमारा बहुपदीय व्यंजकों का एक पदीय व्यंजक के साथ। सबसे पहले बच्चों हम ये जो पहला स्टेप है हमारा, इसे हम आ, सीखते हैं। एक पदीय व्यंजक का एक पदीय व्यंजक से किस प्रकार से हम भाग कर सकते हैं। तो बच्चों यहाँ पर देखिए, एक पदीय व्यंजक कौन सा है? 18 x का घात दो y, इसका हमें भाग करना है बच्चों छह एक्स वाई के साथ। यहाँ पर बच्चों आप देख सकते हैं कि दोनों ही कैसे बीजीय व्यंजक है, एक पदीय बीजीय व्यंजक है। हमें इन दोनों का आपस में क्या करना है, भाग करना है। बच्चों यहाँ पर गुणांक का भाग हम गुणांक के साथ करते हैं और चरांक का भाग हम चरांक के साथ करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले बच्चों हमें हम इसे भाग की अवस्था में लिख लेते हैं। 18 x का घात दो y बटे, बच्चों भाग को हम बटे के रूप में भी लिख सकते हैं और इसे हम लिख लेते हैं छह एक्स वाई। ये बच्चों ऊपर का जो 18 एक्स स्क्वायर वाई है ये क्या है बच्चों, भाज्य है, हमें इसे भाग करना है। और नीचे सिक्स एक्स वाई जो है वो क्या है बच्चों, भाजक है, इससे हमें इसे भाग करना है। तो 18 एक्स स्क्वायर वाई को हमें भाग करना है छह एक्स वाई से। तो बच्चों भाज्य के गुणांक को भाजक के गुणांक से हम भाग करेंगे। सबसे पहले 18 को हम 6 से भाग करेंगे तो हमें क्या प्राप्त होगा बच्चों, 3। 18 को जब हम 6 से भाग करेंगे तो हमें 3 प्राप्त होगा। यहाँ पर बच्चों घातांक के नियम का जो दूसरा नियम है भाग वाला, x का घात m भागित x का घात n बराबर x का घात m माइनस n। जब भी आधार बराबर हो बच्चों और घात में अलग-अलग संख्याएं हो और जब हम इन दोनों पदों को आपस में भाग करते हैं तो जो घात है वो आपस में क्या हो जाते हैं, घट जाते हैं। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं बच्चों, यहाँ पर भी आधार क्या है, x है, और यहाँ पर भी आधार क्या है, x है। यहाँ पर बच्चों हमें इसे भाग करना है तो क्या हो जाएगा, जो इसके घात है वो आपस में क्या हो जाएंगे, घट जाएंगे। यहाँ पर घात कुछ नहीं है, मतलब बच्चों यहाँ पर क्या है, एक है। आइए इनके घातों को घटाते हैं, दो ऋण एक। इसी प्रकार बच्चों यहाँ पर ऊपर में भाज्य में y है और भाजक में भी क्या है, y है। दोनों ही के घात जो है वो बच्चों बराबर है, इसलिए ये आपस में क्या हो जाएंगे, कट जाएंगे। बच्चों जब भी ऐसा होता है हम क्या प्रयोग करते हैं, कट जाएगा। मतलब क्या होता है कटने का, यहाँ पर हम इसे समझते हैं। जब हम y को y से भाग देते हैं तो अक्सर हम क्या करते हैं, इस प्रकार से हम इसे काट देते हैं और उत्तर हमारा आ जाता है एक। पर ऐसा होता क्यों है बच्चों? क्योंकि यहाँ पर, यहाँ पे हम घातांक के नियम का प्रयोग करते हैं। यहाँ पर y का घात कितना है? एक है, और यहाँ पर भी y का घात कितना है? एक है। जब हम इसे बच्चों भाग देंगे, यहाँ पर देखिए जब हम भाग देते हैं तो घातों को क्या करते हैं? घटाते हैं। तो यहाँ पर हम इनके घातों को चलिए घटाते हैं, एक ऋण एक। तो यहाँ पर y का घात कितना आ जाएगा बच्चों? शून्य। और किसी भी संख्या का अगर घात शून्य हो तो उसका उत्तर क्या आता है बच्चों? एक आता है। इसलिए ऐसा होता है, पर कई बच्चों को इसके पीछे का जो कारण है वह नहीं पता है। तो इस प्रकार से घातांक का नियम प्रयोग करके हम एक जैसे घात के चरों को हम आपस में काट देते हैं। तो यहाँ पर भी बच्चों y का घात क्या हो जाएगा? जब हम इसे घटाएँगे एक ऋण एक, यानी तीन x का घात दो ऋण एक मतलब एक, एक को चाहे हम लिखे चाहे ना लिखे बच्चों एक ही है, और y का घात शून्य यानी क्या हो जाएगा? एक, यानी हमारा उत्तर क्या आ जाएगा बच्चों? तीन एक्स। तो इस प्रकार से बच्चों एक पदीय व्यंजक का हम एक पदीय बीजीय व्यंजक से आसानी से भाग कर सकते हैं। किसकी मदद से? घातांक के नियमों की मदद से। तो बच्चों आइए हम दूसरे चरण पर चलते हैं। दूसरा चरण है बच्चों हमारा बहुपदीय व्यंजकों का एक पदीय व्यंजक से विभाजन। आइए इस प्रश्न को हम समझते हैं। यहाँ पर आप प्रश्न देख पा रहे हैं, ये बहुपदीय व्यंजक दिख रहा है आपको। बहुपदीय मतलब जिसमें एक से अधिक पद हो। तो यहाँ पे कितने पद हैं? एक, दो, तीन, यानी ये त्रिपदीय बीजीय व्यंजक है, यानी ये क्या है? बहुपदीय बीजीय व्यंजक। और इसका भाग हम किससे कर रहे हैं बच्चों? एक पदीय बीजीय व्यंजक, यानी एक पदीय बीजीय व्यंजक कौन सा है? टू एम। तो आइए हम इसे भाग करते हैं। सोलह m square plus four m n minus twelve m n का घात दो। इसे हमें बच्चों भाग करना है दो एम के साथ। जब भी बच्चों ऐसा प्रश्न आए कि बहुपदीय बीजीय व्यंजक का भाग हमें एक पदीय बीजीय व्यंजक के साथ करना है, तो हम क्या करते हैं, इनके सभी पदों को अलग-अलग इस भाजक से भाग करते हैं। ये भाज्य है और ये क्या है? भाजक है। तो इसमें तीन पद हैं भाज्य में, तो भाज्य के पदों को हम अलग-अलग भाजक से भाग करते हैं और उनके बीच की जो संक्रियाएँ हैं वो वैसी ही रहती हैं। आइए देखते हैं, चलिए अलग-अलग करते हैं इन्हें।
सोलह एम का घात दो, इसे हम अलग से भाग करते हैं दो एम से। फिर संक्रिया कौन सी है बच्चों? जोड़ने की संक्रिया है। चार एम एन का भाग हम करते हैं दो एम के साथ और यहाँ पे फिर से घटाने की संक्रिया है और तीसरा पद है हमारा बारह एम एन का घात दो बटे दो एम। तो इस प्रकार से बच्चों, तीनों पदों को हमने अलग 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 करके इस भाजक से हम भाग कर रहे हैं, एक पदीय व्यंजक से। चलिए इसे हम भाग करते हैं। गुणांक का भाग हम गुणांक के साथ करेंगे। 16 का भाग जब हम दो से करेंगे तो बच्चों क्या प्राप्त होगा हमें?
आठ।
आठ। वेरी गुड यहाँ पर m का घात दो है और नीचे है m का घात एक, यानी हमें क्या करना पड़ेगा? घातों को घटाना पड़ेगा घातांक के नियम से। उसके बाद योग की संक्रिया है, गुणांकों को भाग करते हैं बच्चों, चार का भाग दो से जाएगा तो हमें प्राप्त होगा दो। यहाँ पर बच्चों यहाँ भी m का घात और यहाँ भी m का घात बराबर है तो हम इसे क्या कर सकते हैं? काट सकते हैं, जैसा मैंने आपको अभी बताया था पिछले प्रश्न में। और यहाँ पर n, n ऊपर भाज्य में n है, भाजक में n नहीं है, तो हम n को ऐसा ही लिखेंगे। यहाँ पर बच्चों फिर घटाने की संक्रिया है, 12 को जब हम दो से भाग कर देंगे तो हमें प्राप्त होगा छह, m m से कट जाएगा और यहाँ पर हमें प्राप्त होगा n का घात दो। तो इस प्रकार से बच्चों इसे हम और हल कर लेते हैं। आठ m का घात दो ऋण एक यानी आठ m धन दो एन ऋण छह एन का घात दो। यहाँ पर बच्चों फिर से हमारा जो स्टेप है वो जोड़ने घटाने पर यहाँ पर पहुँच चुका है और जोड़ने घटाने के लिए बच्चों हमें सजातीय पदों की आवश्यकता पड़ती है और यहाँ पर हम देख सकते हैं कि सजातीय पद कोई भी नहीं है, तो यहाँ पर हमारा जो उत्तर है वो यहीं तक ही रहेगा। तो हमें उत्तर क्या प्राप्त हुआ बच्चों? आठ एम धन दो एन ऋण छह एन का घात दो। चलिए बच्चों अब हम नेक्स्ट स्टेप की ओर बढ़ते हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट है और बच्चों को इसी प्रक्रिया को समझने में थोड़ी कठिनाई होती है, तो आप इसे ध्यान से समझें। इसमें हम बहुपदीय व्यंजकों में द्विपदीय व्यंजक का भाग करना सीखेंगे। बहुपदीय व्यंजकों में द्विपदीय व्यंजक का भाग करना हम सीखेंगे। यहाँ पर प्रश्न आपको दिख रहा है बच्चों, x का घात दो धन बीस एक्स धन इक्यानवे को हम भाग करेंगे x धन सात के साथ। यहाँ पर बच्चों आप देख रहे हैं ये बहुपदीय बीजीय व्यंजक है और ये द्विपदीय बीजीय व्यंजक है। तो आइए इसे हम भाग करते हैं।
इस प्रकार से हम भाग का चिन्ह बना लेंगे और ये भाजक है, भाजक को हम यहाँ पे लिखते हैं और भाज्य को हम इसके अंदर लिखते हैं। X का घात दो धन बीस एक्स धन इक्यानवे। अब बच्चों, इसमें सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज है वो है हमें भागफल जो ज्ञात करना है यहाँ पर। इसके लिए हमें दोनों के पहले पद को हमें ध्यान से देखना है, भाजक का भी पहला पद और भाज्य का भी पहला पद। और यहाँ पर हम रफ कार्य कर सकते हैं बच्चों, यहाँ पर आप अपनी कॉपी में रफ कार्य कर सकते हैं और यहाँ पर आप ज्ञात कर सकते हैं कि हमें यहाँ पर भागफल में कौन सा चर या कौन सी संख्या रखनी है। तो बच्चों, इसके लिए हमें क्या करना है, <clears throat> भाज्य का जो पहला पद है x का घात दो से हमें भाग करना है भाजक के पहले पद को, यानी x को। चलिए यहाँ पर हम भाग करते हैं। X के घात दो में जब हम x का भाग करेंगे तो हमें क्या प्राप्त होगा, x। अब बच्चों, इन दोनों के पहले पदों को हमने भाग कर लिया और हमें उत्तर क्या प्राप्त हुआ, x। यानी भागफल में हमें यहाँ पर क्या पहला लिखना है, x। अब जो भी हमें यहाँ भागफल में प्राप्त हुआ है बच्चों, उसका गुणा हम इस पूरे भाजक के साथ कर लेंगे। कहां पर? आप यहाँ पर इस रफ कार्य के स्थान पर इसको आप कर सकते हैं। इस x का गुणा आप x धन सात के साथ कर लीजिए। तो x का गुणा आपको x धन सात के साथ करना है। वितरण नियम का प्रयोग करिए। X का गुणा जब हम x के साथ करेंगे तो x का घात दो धन x का गुणा जब हम सात के साथ करेंगे तो हमें प्राप्त होगा <clears throat> सात एक्स। जो भी यहाँ पर प्राप्त हुआ है बच्चों, इसे यहाँ पर आप इसके नीचे लिख लीजिए <clears throat> और इन्हें आप आपस में क्या कर दीजिए, घटा दीजिए। जब हम घटाते हैं बच्चों, बीजीय व्यंजकों को जब हम आपस में घटाते हैं तो उनके जो चिन्ह है वो क्या हो जाते हैं, बदल जाते हैं। तो यहाँ पर धन एक्स स्क्वायर था, वो क्या बन गया है अब, ऋण एक्स स्क्वायर। और ये जो धन सात एक्स है वो क्या बन गया है अब, ऋण सात एक्स। तो यहाँ पर बच्चों ये दोनों के ही आधार भी समान है, घात भी समान है, तो ये दोनों ही आपस में क्या हो जाएंगे, कट के शून्य हो जाएगा। और यहाँ पर 20 में से बच्चों हमें इस सात को क्या करना है, घटाना है। 20 में से सात एक्स घटेगा तो बच्चों हमें प्राप्त होगा तेरह एक्स। और इन दोनों में ही बड़ा कौन सा है, बीस एक्स। बीस एक्स में धन का चिन्ह है, इसलिए यहाँ पर भी हमें क्या लगाना है, धन का चिन्ह, तेरह एक्स। और अब हम इस अगले पद को यहाँ पर नीचे उतार लेंगे, धन इक्यानवे। अब बच्चों ये जो शून्य है इसे हम लिखे चाहे ना लिखे, इसका कोई वैल्यू नहीं है। यहाँ पर बच्चों हमें क्या प्राप्त हुआ है? तेरह एक्स धन इक्यानवे। अब बच्चों मैंने यहाँ पर आपको जो भागफल का पहला पद लाने के लिए जो मैंने आपको प्रक्रिया बताई थी, अब वही सेम प्रक्रिया आपको दोबारा से करनी है। अब आपको भाज्य किसको मानना है? इसको। अब आपका नया भाज्य कौन सा बन गया? तेरह एक्स धन इक्यानवे। और भाजक तो आपका वही है एक्स धन सात। आइए करते हैं भागफल का दूसरा पद ज्ञात करने के लिए हम इस भाज्य के पहले पद से, यानी तेरह एक्स में हम किसका भाग करेंगे? भाजक के पहले पद का। हमें क्या मिल जाएगा? तेरह। हमें क्या मिल जाएगा बच्चों? धन तेरह। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे? धन तेरह। अब बच्चों, मैंने क्या कहा था यहाँ पर कि जो भी उत्तर प्राप्त होगा उससे भाजक को आपको गुणा करना है। यहाँ पर हमें क्या प्राप्त हुआ है? तेरह। इससे हमें इस भाजक को गुणा करना है। X धन सात। गुणा करिए, वितरण नियम का प्रयोग करिए। तेरह का x से गुणा करेंगे तो हमें तेरह एक्स प्राप्त होगा, धन का चिन्ह। फिर तेरह का सात से गुणा करेंगे तो तेरह सत्ते क्या हो जाएगा? इक्यानवे। और जो हमें यहाँ पर उत्तर प्राप्त हुआ है उसे हम यहाँ पर लिख दें, तेरह एक्स धन इक्यानवे। दोनों ही जो बीजीय व्यंजक है वो एक समान है, तो दोनों को ही जब हम घटाएँगे तो ये क्या हो जाएगा? शून्य हो जाएगा। तो इस प्रकार से बच्चों बहुपदीय बीजीय व्यंजक को जब हमने द्विपदीय बीजीय व्यंजक से भाग किया तो हमें भागफल क्या प्राप्त हुआ? X धन तेरह। और ये जो नीचे है बच्चों ये क्या है? शेषफल है। हमें शेषफल क्या प्राप्त हुआ है बच्चों? शून्य। इस प्रकार से बच्चों बीजीय व्यंजकों को हमने गुणा करने के लिए भी तीन स्तरों पर उसे देखा और भाग करने की भी जो प्रक्रिया है उसे भी हमने तीन स्तरों पर आज देखा। यहाँ पर बच्चों मैं एक इंपॉर्टेंट चीज एक बताना चाहती हूँ आपको, जो नियम है, जो सामान्य भाग के प्रश्नों में भी जो नियम प्रयोग होता है वही नियम बीजीय व्यंजकों के भाग करने में भी प्रयोग होता है। वो है भाज्य बराबर भाजक गुणित भागफल धन शेषफल। जब हम बच्चों सामान्य भाग की प्रक्रिया करते हैं तब भी ये नियम वहाँ पर बैठता है और जब हम बीजीय व्यंजकों का भाग कर रहे हैं तब भी ये नियम वहाँ पर लागू होता है। अब जैसे अभी हमने प्रश्न यहाँ पर हल किया था, वहाँ पर जो भाज्य था, भाज्य के स्थान पर आप भाज्य को रखिए, भाजक के स्थान पर आप भाजक को रखिए, भागफल के स्थान पर भागफल के मान को और शेषफल के स्थान पर शेषफल के मान को। और आप बाएँ पक्ष और दाएँ पक्ष को हल करके आप जाँच कर सकते हैं कि दोनों ही आपका बराबर आ रहा है कि नहीं। यदि बच्चों आपका बराबर नहीं आ रहा है तो आप जाँच कर सकते हैं कि आपकी कहीं ना कहीं गलती स्टेप्स को करने में हुई है। तो बच्चों, ये नियम आप याद रखेंगे और इसे आप जो मैंने अभी बहुपदीय व्यंजकों में द्विपदीय व्यंजक के भाग का जो प्रश्न बताया था, उसके लिए आप इस नियम को यहाँ पर सिद्ध करके मुझे ज़रूर भेजेंगे। तो बच्चों, आज बीजीय व्यंजकों का हमने गुणा करना भी सीखा और भाग करना भी सीखा है। आइए अब इस कक्षा से संबंधित बीजीय व्यंजकों के गुणा एवं भाग से संबंधित मैं आपसे कुछ प्रश्न करती हूँ प्रश्नोत्तरी राउंड में। यहाँ पर बच्चों, आपको कुछ प्रश्न दिखाई देंगे। हो गया ना? दिख रहा है? यहाँ पर बच्चों, देखिए, भाज्य बराबर, अभी जो मैंने आपको नियम बताया है, आप अनम्यूट होकर बच्चों जवाब दे सकते हैं। यहाँ पर प्रश्नोत्तरी में जो आपको पहला प्रश्न दिख रहा है, भाग से संबंधित, भाज्य बराबर खाली स्थान गुणित भागफल धन शेषफल।
भाजक।
खाली स्थान में क्या आएगा बच्चों?
भाजक।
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 वेरी गुड वेरी गुड बच्चों, भाजक।
भाजक।
यहाँ पर क्या आएगा बच्चों? पहले का उत्तर, भाजक। वेरी गुड यहाँ पर बच्चों, प्रश्न दो में आपको एक पदीय व्यंजक से द्विपदीय व्यंजक को गुणा करना है वितरण नियम से। करिए, क्या उत्तर आएगा हमें? दो एक्स का गुणा हम y के साथ करेंगे, क्या आएगा?
Two x y two x y plus plus
two x Y धन हाँ
six x
very good very good बच्चों, two x y plus six x. अब बच्चों तीसरा प्रश्न देखिए, दो वाई को हमको गुणा करना है चार वाई का घात दो से, गुणा करिए, क्या आएगा?
एट वाई की घात दो।
एट वाई का घात, फिर से देखिए, फिर से y का घात यहाँ पर एक है और यहाँ पर y का घात दो है, क्या हो जाएगा गुणा होके?
मैम नौ है क्या? तीन।
वेरी गुड, घातांक के नियम हम यहाँ पर लगाएँगे, चार का दो से गुणा करेंगे आठ प्राप्त होगा और y का घात कितना हो जाएगा बच्चों? तीन हो जाएगा।
तीन।
वेरी गुड। चौथा प्रश्न देखिए बच्चों, 25 a का घात तीन b का घात दो को हमें भा, भाग देना है पांच ए बी से। यहाँ पर देखिए मैंने इसे भाग के रूप में लिख दिया है। अब बताइए गुणांक का गुणांक से भाग करिए, 25 का पांच से भाग करेंगे क्या आएगा?
क्या प्राप्त होगा?
पाँच ए की घात तीन बी की घात दो।
पाँच एक ए
पाँच ए का घात तीन है और भाग कर रहे हैं ए का घात एक से, यानी ए का घात कितना हो जाएगा? दो। और यहाँ पर बी का घात दो है, जिसे हम भाग कर रहे हैं बी के घात एक से, यानी घातांक का नियम लगाने के बाद यहाँ पे क्या हो जाएगा?
दो दो। बस
बी। ठीक है बच्चों, यहाँ पे देखिए पांचवा प्रश्न, यहाँ पर मैंने एक बहुपदीय बीजीय व्यंजक को एक पदीय बीजीय व्यंजक से भाग किया है। यहाँ पर आप इस प्रश्न को देखिए, इस भाग को, और मुझे बताइए कि इसमें आपको भाज्य क्या है, इस प्रश्न में भाज्य क्या है? भाज्य, हाँ,
यक्षा यक्षा
भाज्य कौन सा है, किसको हम भाग कर रहे हैं इस प्रश्न में, किसको हम भाग कर रहे हैं, किस बीजीय व्यंजक को हम भाग कर रहे हैं? ये है, ये क्या है बच्चों?
यक्ष
ये भाज्य है। उत्तर आएगा चार एक्स का घात दो धन दो एक्स। बच्चों अब भाजक कौन से बताइए, किससे भाग कर रहे हैं, किससे भाग कर रहे हैं हम?
एक्स
यक्ष
एक्स से। वेरी गुड। भाजक क्या हो जाएगा? एक्स। भागफल क्या आ रहा है बच्चों? भागफल
चार एक्स धन दो।
फोर
वेरी गुड, चार एक्स धन दो। और शेषफल क्या बच रहा है? शेषफल क्या हो?
शून्य।
ज़ीरो।
जीरो, शून्य।
ज़ीरो।
वेरी गुड बच्चों, आखिरी प्रश्न है, प्रश्न छह, चार एक्स ऋण दो वाई को दो से भाग करना है आपको। चार एक्स ऋण दो वाई को आपको दो से भाग करना है, यानी आप इसे अलग अलग भी कर सकते हैं। अब बताइए क्या आएगा उत्तर? चार एक्स को जब हम दो से भाग करेंगे तो क्या मिलेगा?
दो।
दो एक्स।
दो दो एक्स दो एक्स माइनस
हाँ, फिर ऋण, ऋण, हाँ, दो वाई को जब हम दो से भाग करेंगे तो क्या मिलेगा?
Y.
Y. Very good, very good. तो बच्चों आज हमने बीजीय व्यंजकों को गुणा करना और बीजीय व्यंजकों को भाग करना सीख लिया है, और जिस प्रकार से आपने प्रश्नोत्तरी के जवाब दिया है, मुझे पूरा यकीन है कि आपने बहुत अच्छे से इसे सीख लिया है। इससे संबंधित पुस्तक में जो अभ्यास के प्रश्न है आप उसे जरूर हल कर लिए। जितना ज्यादा बच्चों आप अभ्यास करेंगे आप गणित में उतने अच्छे होते जाएंगे। तो अधिक से अधिक अभ्यास करिए। आपकी परीक्षाएं अब नजदीक में है तो आप तैयारी शुरू कर दीजिए। और एससीईआरटी द्वारा राज्य स्तरीय ये जो ऑनलाइन कक्षाएं हो रही हैं उसमें आप सभी बच्चे शामिल हुए, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आप अपने आसपास के बच्चों को भी बच्चों जरूर प्रेरित करिए कि वे अधिक से अधिक इन ऑनलाइन कक्षाओं का लाभ उठा सके। अगली कक्षा में मैं श्रीमती रीता मंडल, पीजी उमाठे पूर्व माध्यमिक कन्याशाला, शांतिनगर, ब्लॉक धरसीवा, जिला रायपुर से फिर से मिलूंगी आप सभी से। तब तक के लिए धन्यवाद।
Thank you ma'am.